हेलो फ्रिंज वेलकम टू लार्गो एजुकेशन तोड़े वी विल स्टाड़ी कॉपरेटिव सोसाइटी फ्रिंज हम फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गिनाइजेशन देख रहे हैं ओके जिसमें हम लोगों ने अभी तक सोई प्रोप्राइटर्शिप पार्टनर्शिप एंड हुएफ के बारे में देखा इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कॉपरेटिव सोसाइटी के बारे में देखेंगे सी नियम से ही सजेस्ट हो रहा है कि कॉपरेशन से रिलेटेड होगा ओके सु फ्रिंट्स आप बिलकुल सही समझ रहे हैं यह कॉपरेशन से ही रिलेटेड है यहाँ पास मैंने कुछ वर्ट्स लिखका रखे हैं उनके बारे में हम देखते हैं तो हमें यह और क्लियर हो कॉर्वाइटी को कॉर्परेशन उनके इसमें पीपल Ärर्र गार के वक करतें और के सबका Council कॉमन से तक एक पपस होता है कि हमें वेलफेर प्रोवाइट करना उनके इसनका यह परपस नहीं होता है कि हमें प्रोफित करना इसमें सारे स्णमें का पर पर परस यह हो टा में Reed कर प्रोवाइड कर सकें, okay, service motive उनका यही होता है, then voluntary association, voluntary association means by our own wish, okay, means, वो अपनी मर्जी से अंदर आते हैं, entry करते हैं, अपनी मर्जी से ही चले जाते हैं, बस उन्हें एक notice देनी होती है, जब वो जाते हैं, लीफ कर रहा होते हैं, society को, तो बस उन्हें एक notice देनी होती है, then वो लीफ कर सकते हैं, okay, and then welfare motive, welfare motive means, इनका motive यही होता है, कि लोगों को welfare करें, मतलब welfare होता है, and then welfare motive, okay, तो इनका purpose ही होता है, यह welfare motive से ही मतलब काम करते हैं, okay, इनको profit earn करने का यह कोई भी इनका motive नहीं होता है, friends, register under cooperative society act 1912, okay, इनका इसका particular act बनाया गया है, जिसके जो act का बनाया गया, 1912 में, okay, then, मतलब cooperative society में, society जब हम create कर रहे होते हैं, तो members को, उसको register कराना compulsory होता है, okay, without registration, cooperative society नहीं बनती है, okay, particular act के according, उसको register कराना compulsory है, funds are raised through, and then welfare motive, okay, तो इनका purpose ही यह होता है, यह welfare motive से ही मतलब काम करते हैं, okay, इनको profit earn करने का यह कोई भी इनका motive नहीं होता है, friends, register under cooperative society act, 1912, okay, इनका, इसका particular act बनाया गया है, जिसके, जो act का बनाया गया, 1912 में, okay, then, मतलब cooperative society में, society जब हम create कर रहे होते हैं, तो members को, उसको register कराना compulsory होता है, okay, without registration, cooperative society नहीं बनती है, okay, particular act के according उसको register कराना कमपर करते हैं, then, funds are raised through members by issue of shares, okay, so, funds कहां से collect होता है, सारे members collect करते हैं, थोड़ा-थोड़ा amount, then, इनका fund collect होता है, minimum 10 adult members are required, इसमें society को form करने के लिए, minimum 10 adult members, मतलब, above 18, या equivalent to 18 होने चाहिए, okay, then, ही, cooperative society के वो member बन सकते हैं, now, we study features of cooperative society, okay, first point is voluntary membership, as we discussed earlier, free to join and free to leave, okay, इसमें, members कभी भी join कर सकते हैं, और कभी भी leave कर सकते हैं, अब leave करने के लिए, कुछ तो करना पड़ेगा, बिन मता है, तो leave कर नहीं सकते हो, तो बस उनको एक notice of करने होती है, कि हम society को leave करना चाहते हैं, फिर अगर उस time period पर वो leave करना, अगर society leave करने देती है, तो ठीक है, otherwise, वो one month का period सर्फ करती है, कि आप one month बाद leave करते हैं, तो then member one month बाद leave करता है, okay, then उसके बाद होती है, legal status, registration compulsory separate legal entity, legal status means, cooperative society को एक registration होने के बाद, एक separate legal entity मिलाती है, means, law के according उनको एक separate legal entity बोलते हैं, उनको separate माना जाता है, एक individual के according माना जाता है, जिसे कि वो कुछ भी अगर, कुछ भी अगर, कुछ भी अगर उनको decisions लेने होते हैं, तो वो खुदी ले सकता है, फिर उसको law के पास जाके, वो decisions को नहीं लेने होते हैं, तो इसमें separate legal entity होती है, then उसके बाद होता है, limited liability, limited to the extent of capital contribution, जिसे हमने उसमें देखा था, partnership में, ठीके, उनकी liability unlimited होती है, बट यहां पस liability limited होती है, अगर मैं 10,000 रुपीस लेके contribute कर रही हूं, तो मुझे सिर्फ 10,000 तक की ही liability pay off करनी होती है, ऐसा नहीं कि अगर मेरी society, उसमें का बोते है, loan या फिर किसी चीज में जा रही है, हना death में जा रही है, bad debts में, तो ऐसा नहीं कि मुझे pay करना होगा, ऐसा नहीं है, इसमें कोई भी individual को compulsory pay नहीं करना पड़ता है, इसमें society ही pay करती है, members की हमेशा limited liability होती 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 है, वो एक extent तक ही, elected managing committee body बनाई जाती है, जिसके through वो elected managing body जो रहती है, means एक person को, वो elect करते हैं, group of people, एक साथ बैठते हैं, then वो decisions लेते हैं, and then फिर वो एक managing committee को elect करते हैं, एक individual person को, okay, जो की सारे decisions लेता है, okay, and then, उसको क्या बोलते है, elected managing committee, okay, यह democratic होता है, okay, then service motive, mutual help, okay, इसमें क्या होता है, इनका service motive होता है, इनको profit कमाने का उतना वो नहीं होता है, okay, यह profit कमाने के aim से नहीं जाते हैं, enter करते हैं, यह service motive के aim से join करते हैं, okay, इसमें mutual help means, सारे लोग मिलकर काम करते हैं, and then service provide करते हैं, now we see marriage and demerits of cooperative society, so friends, advantages of cooperative society discuss करेंगे, first point is equality in voting status, okay, so इसमें one person one vote होता है, okay, एक person को सिर्फ एक की वोट मिलता है, इसमें सारे persons को equal rights होता है, okay, ऐसा नहीं कि जिसने ज्यादा capital contribute की है, तो उसको ज्यादा voting rights होगे, या फिर उसको ज्यादा rights होंगे, ऐसा नहीं है, सारे persons जितने भी members होता है, सबको equal rights होता है, equal rights होता है, okay, then second is limited liability, features में भी मैंने आपको बताया था कि liabilities में limited होती है, जो भी members होते हैं, उनको खुद के assets sale out करके, कभी भी payoffs, debts को payoffs नहीं करना होता है, okay, cooperative society ही sometimes अपने personal assets sale off करके, bad debts को pay करती है, okay, but members को कभी भी debts को payoffs करना नहीं होता है, इसलिए इनकी liability होती है, और जो कि इसका यह advantage है, okay, then stable existence means, इसमें stable existence होता है, means किसी cooperative society जल्दी से बंद नहीं होती है, okay, इसकी continuity चलती रहती है, किसी के मरने से मितलब death हो जाने से, bank corrupt हो जाने से, इसमें कोई भी effect नहीं पड़ता, okay, तो यह हमेशा stable होती है, members आते हैं, जाते हैं, okay, but यह कभी भी exit नहीं करती, then economy in operation, reduce middleman wastage, okay, so, इसमें क्या होता है, economic operation means, इसमें जो जितने भी middleman होते हैं, इनको यह reduce कर देता है, खातम कर देता है, तो इसके कारण क्या होता है, कि जो भी cost होती है, वो reduce हो जाती है, कोई भी product है, उसमें middleman को अगर हम हटा देंगे, तो इसकी जो cost है, वो come हो जाएगी automatic, okay, क्योंकि उसमें वो profit add नहीं होगा, तो cost क्या होगी, कम होगी, तो इसलिए यह एक normian operation होता है, तो यह इसका advantage है, okay, then support of government, इसमें कहता है, support of government means, यह public welfare के लिए काम करती है, इसलिए इसमें full support होता है government का, so इसमें taxes भी बहुत कम rate पर लगते हैं, okay, then उसके बाद subsidies government provide करती है time to time, then उसके बाद अगर इनको कभी loan लेना होता है, तब भी government का, कम interest में इसमें को loan provide करती है, okay, then last point is ease of formation, इसमें इसका formation कोई भी difficult नहीं होता है, okay, simple legal formalities को follow करके 10 adult members, adult means जो above 18 या equal to 18 है, okay, वो इसमें join करते हैं and then यह form हो जाती है, then अब let's discuss disadvantages of cooperative society, so friends, disadvantages of cooperative society, first होता है limited resources, okay, capital bought by members, okay, limited resources को होते हैं, क्योंकि members ही capital को collect करते हैं, okay, and 10 members होते हैं, जो थोड़ा-thोड़ा capital को collect करके, then उसके बाद फिर वो resources generate करते हैं, इसलिए क्या होता है, कि resources हमेशा limited होते हैं, okay, and then low rate of return, इनको उतना return भी नहीं मिलता है, कि मतलब हमने capital जादा contribute कर दी, पर हमें profit तो मिलना ही बहुत काम है, इसलिए people करते हैं, कि capital हमेशा कमी contribute करते हैं, तो इसका इसलिए एक disadvantage है, okay, then second is inefficiency in management, unable to attract export managers, okay, inefficiency in management means, क्योंकि इनके पास इतना पैसा नहीं होता है, कि यह अच्छे export managers को hire कर सकें, okay, और वो इतना high salary भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए क्या होता है, कि यह, इनका जो management है, वो इतना efficient नहीं होता है, efficient नहीं होता है, okay, अब यह members कहां से elect करते हैं, 10 members के बीच से elect करते हैं, तो वो members भी इतने efficient नहीं होता है, इसलिए कई बार क्या होता है कि इस चीज में भी उनको disadvantage होता है इनको सारे ही अपने सारे members की information हर एक चीज government को disclose करने होती है तो इसमें क्या होता है secrecy maintain करना impossible हो जाता है तो इसलिए यह भी एक इसका disadvantage है इसमें क्या होता है पूरा government का support होता है अब government आपको इतने सारे benefits प्रोवाइड करती है लाइक taxation आपको low रखती है loan आपको कम interest में प्रोवाइड करती है तो government भी है आप से accept करेगी कि आप भी उनको कुछ दे हाना तो इसलिए cooperative society में इनको return करना पड़ता है कुछ ना कुछ okay government को कुछ ना कुछ profit दिलाना पड़ता है इसलिए government भी इनको पर कई बार बहुत सारे rules भी वह कर दिता है implement करता है तो यह भी इक इसका disadvantage है then difference of opinion अब अलग-अलग जगे से people आते हैं okay तो उनके बीच में fight भी हो सकती है क्योंकि सबके opinion एक जैसे नहीं होते okay तो इसकारण भी कई बार business में influence आता है okay जिसके करण cooperative society में disadvantage हो जाता है okay तो यह भी इसका इक disadvantage है next video में हम types of cooperative society पढ़ेंगे okay then उसके बाद हम company शोरू करेंगे friends अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करना ना भूले thank you